बीच में एक तो सांस्कृतिक कारिकर्म का पहले आयोजन किया गया था और इनके द्वारा राखी वगरा स्वेम सेवी संस्था के माध्यम से तयार कराई गई हैं और राश्ट्री ध्वज भी हम लोग तयार कर रहे हैं बंदी हमारे तयार कर रहे हैं दिन रात मेहनत करके वो ध्वज हम अपने स्टाफ को और जेल में बंदियों को सबको देने के लिए सबको दे दिये गए हैं ये सारे काम कर रहे हैं और आज रक्षाबंधन में काफी संख्या में बहनों के आने का रुमान था उसको देखते हुए हम लोगों ने उनके लिए पेजल की बेऊस्था, शेड की बेऊस्था, धूब नहो चाया की बेऊस्था हो जाए ये सब ब्योस्था कर रखा है इसमें हमने सुयम से भी संस्थाओं का सहयोग लिया है और उनके माध्यम से बंदियों के लिए रोली, टीका, अक्षत, राखी, मिठाई ये सब ब्योस्था भी इन लोगों ने किया है और हमारे माननी मंत्री जी और डी जी सरकाई निर्देश कि जो भी लोग आते हैं उनको सुविधा जनक तरीके से राखी बांधने के ब्योस्था कराई जाए और कोई भी कलाई सूनी न रहने पाए तो इस दिशा में हम लोग पूरा प्रयास करना है कि उसमें हम सफल हो काफी है इस बार चूंकि इस समय सबको कोविड की वैक्सीन दो दो डोज लगाई जा चुकी है तो यह ब्योस्था किया है कि जिनको दो डोज लग चुकी है वो और बंदियों का भी चेकप हम लोग समय समय प्रकराते रहते हैं तो कारगार में कोई बंदी भी कोविड से पीडित प लोग दो दो वैक्सीन लगवाई हुए हैं तो इस तरह से थोड़ा गयब रहेगा तब भी लेकिन प्रयास यह किया है कि सबको सुविधाजनक तरीके से राखी बांधने का मौका दिया जासके हुआ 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 है